हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस क्लास में हम यूपी पॉलिटेक्निक फर्स्ट सेमेस्टर की अप्लाइड मैथ्स के फर्स्ट एक्सरसाइज के बचे हुए क्वेश्चन का सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कराने वाले हैं। डियर स्टूडेंट्स, दो दिन आपको क्लास नहीं मिल पाई, उसके लिए क्या रीजन था मैंने आपके साथ डिस्कस कर दिया है। आइए डियर स्टूडेंट्स, हम अपनी गाड़ी को आगे बढ़ाते हैं और बचे हुए क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करके दिखाते हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये लेक्चर थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, लेकिन धैर्य बनाइएगा और सभी के सभी क्वेश्चन को जरूर से जरूर सीख लीजिएगा। सबसे पहले हमारी एक बहुत ही खास स्टूडेंट हैं जो बार बार क्वेश्चन नंबर सेवन की डिमांड कर रहे हैं और कई सारे बच्चे डिमांड कर रहे हैं, तो पहले हम आपको क्वेश्चन नंबर सेवन सॉल्व कराएंगे, बाकी आगे क्वेश्चन भी हम आपको सॉल्व करेंगे। देखते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा क्या है। वास्तव में अच्छा क्वेश्चन है, लेकिन उस समय बहुत कम बच्चों ने इसकी डिमांड की थी, इसलिए मैंने इसको स्किप कर दिया था, ठीक है। और जो बच्चे ये चाहते हैं कि सर मज़ेदार मज़ेदार क्वेश्चन कराइए, तो भाई एक्सरसाइज में आगे बढ़ना स्टार्ट करिए, मज़ेदार मज़ेदार क्वेश्चन आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा। अभी तो स्टार्टिंग है ना, अभी तो छोटे छोटे क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं, तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। आइए इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। बच्चों को क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? समान्तर श्रेणी minus one hundred sixteen, minus one hundred eight, minus one hundred dot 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 seventy six में पदों की संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, देखो आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं। जैसे मान लीजिए एक लाइन में बहुत सारे लोग खड़े हों, थोड़ा गले में खराश है इसलिए दिक्कत हो रही है। एक लाइन में कई सारे लोग खड़े हों तो अंतिम कौन होगा? जैसे मान लीजिए अगर एक लाइन में दस लोग खड़े हैं तो दसवां ही कौन होगा? अंतिम होगा। दसवां ही कौन होगा? अंतिम होगा। इसलिए ध्यान रखिएगा कि हम लोग इस तरह के प्रश्नों को हल करने के लिए हम लोग क्या मान लेते हैं, मान लेते हैं कि इस श्रेणी में कुल पद कितने हैं, एन है। और डियर स्टूडेंट्स, अगर हमने ये मान लिया कि इस श्रेणी में कुल एन पद हैं तो एनवां पद यही तो होगा। एनवां पद हमारा कौन होगा? छिहत्तर ही होगा, क्योंकि हमने मान लिया कि कुल पद एन ही है तो एनवां पद यही होगा। समझ में आई बात ना? ऐसे नहीं समझ में आता है तो आप ये मान लीजिए कि अगर किसी श्रेणी में कुल एन पद ही हैं तो ए एन बराबर बच्चों एल होता है। एन बराबर क्या होता है? एल होता है। और ए एन का फार्मूला होता है a plus n minus one into d. तो ए एन की जगह पे एल पुट कर दो, L equal to A plus n minus one into d, ये आपका फार्मूला तैयार हो जाएगा। इसको आप लोग डायरेक्ट यूज करेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ऐसे समझ में आता है तो बेस्ट है, नहीं समझ में आता तो ए एन माने एल समझो और ये फार्मूला आप लोग यूज कर लो। तो देखो कैसे हम यूज करेंगे। जो आपके पास dear students given A P है, खूब ध्यान से समझिएगा, जो गिवन एपी है डियर स्टूडेंट्स, इसका first term minus one hundred sixteen आपको गिवन है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। डी की वैल्यू फाइंड करते हैं माइनस वन हंड्रेड एट और माइनस जब करोगे तो ये प्लस हो जाएगा बच्चों, प्लस वन हंड्रेड सिक्सटीन हो जाएगा। मीन्स डी की वैल्यू जो है आपको एट मिल जाएगी, वो भी प्लस में। तो साफ साफ दिख रही है कि एट प्लस किया जा रहा है इसमें, ठीक है। आप कहोगे, आप यहाँ पे मान लोगे माना श्रेणी में कितने पद हैं, एन पद हैं डियर स्टूडेंट्स, कह देंगे माना श्रेणी में, ध्यान समझना, माना श्रेणी में एन पद हैं। कितने पद हैं? एन पद हैं। तो अब क्या करो आप, अतः अतः आप कह सकते हो कि ए एन बराबर बच्चों क्या होगा, छिहत्तर होगा, ऐसे कह सकते हो, ठीक है। या आप ऐसे भी कह सकते हो कि एल बराबर सर कितना होगा, छिहत्तर, क्योंकि अंतिम पद छिहत्तर दिया है। अब एल का फार्मूला मैंने आपको बताया कि a plus N minus one into D होगा, ठीक है। अब इसी को आप ए एन समझो या एल समझो, दोनों का फार्मूला सेम है, A N equal to L. अभी अगली एक्सरसाइज में इसको मैं यूज भी कराऊंगा आप लोगों को। तो a plus N minus one into D equal to seventy six हो गया। आपको एन फाइंड करना है, ए की वैल्यू आपको पता है सर कितनी है, माइनस वन हंड्रेड सिक्सटीन है, और प्लस एन की वैल्यू तो फाइंड करनी है सर। डी की वैल्यू आपको कितनी मिल गई है सर, एट मिल गई है, इक्वल टू सेवेंटी सिक्स होएगा। सॉल्व करते चलिएगा, एन माइनस वन इंटू में एट डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर हो जाएगा is equal to seventy six plus one hundred sixteen, ठीक है ना। सॉल्व करिएगा आप लोग, यहाँ पर आपको मिलेगा एन माइनस वन इंटू में एट इज इक्वल टू, ठीक है, यहाँ पर बच्चों सिक्स और सिक्स कितना हो गया ट्वेल्व, और यहाँ पे सेवन और एट वन आपका उधर से बचा था हासिल आया था नौ हो जाएगा, और यहाँ पर कितना बचेगा वन, मीन्स वन नाइन्टी टू आपको यहाँ से मिल रहा है। तो आइए देखते हैं यहाँ पर कितना आएगा आपका, सॉल्व कर लेते हैं बच्चों। आठ से आपको भाग देना पड़ेगा ना, तो n minus one is equal to आपका हो जाएगा one ninety two divided by eight, ठीक है। तो कितनी बार जाएगा, आठ दूना सोलह, आठ दूना सोलह, तीन बचेगा, आठ चौक बत्तीस, ठीक है, ट्वेंटी फोर हो जाएगा। N minus one equal to twenty four, तो n equal to dear students twenty four plus one, then n is equal to twenty five. इसका मतलब हमारे पास ये जो श्रेणी दी गई थी जिसमें पूछ रहा था कितने पद होंगे, इस श्रेणी में पदों की कुल संख्या डियर स्टूडेंट्स कितनी होगी, ट्वेंटी फाइव होगी, अर्थात पच्चीस होगी। तो इस तरह का कोई भी क्वेश्चन आपके सामने आएगा आराम से आप लोग सॉल्व करेंगे, मुझे पूरा भरोसा है। डियर स्टूडेंट्स चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जो क्वेश्चन आपका आगे की तरफ होगा इसको आप लोग वीडियो को पास करके क्वेश्चन को डियर स्टूडेंट्स नोट किया करिए। और एक बात और भाई देखो, क्लास आप लोगों की चल रही है तो आपका ये उत्तरदायित्व तो बनता है, आपकी जिम्मेदारी बनती है कि क्लास को जरूर से जरूर शेयर करें, ठीक है। बात समझ में आ रही है, शेयर करिए, लाइक करिए और कमेंट सेक्शन में जैसा अपना आप लोग सपोर्ट दिखाते हो वैसे जरूर से जरूर दिखाइए, जबरदस्त मजा आएगा, बिल्कुल टेंशन आप लोग मत करिए। कई सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में जाकर के बोल रहे हैं कि सर फिजिक्स की क्लास कब चले, केमिस्ट्री का, यार जो पढ़ा रहे हैं पहले उसको पढ़िए, उसका भी टाइम आएगा, आप टेंशन मत लीजिए। उसके लिए भी मैं कुछ ना कुछ आपके लिए प्लान जरूर से जरूर कर रहा हूँ, लेकिन वो सब के सब आपके ऊपर डिपेंड करता है, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। और कल दीपावली है ना, आज छोटी दीपावली, कल बड़ी दीपावली, कल आपके लिए बड़ा धमाका लेकर के आऊँगा, बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा। आपको पता है दीपावली को अच्छी पढ़ाई होनी चाहिए, तो कल और अच्छी पढ़ाई आपकी कराऊंगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, हम क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ बढ़ते हैं। डियर स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 16, इसके पहले हमने सारे क्वेश्चन को इधर तक सब कराया था। क्वेश्चन नंबर 16 भी हमने आपको थोड़ा बहुत हिंट दिया था, शायद आप लोगों ने किया होगा। चलिए नहीं किए होंगे तो बाद में आप लोग पूछ लेंगे। अभी मैं आप लोगों को 16 और 17 पे थोड़ा सा हिंट देता हूं अगर आप लोगों ने नहीं किया है तो। डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर जो कंडीशन दी गई उनका यूज करते हुए आपको इक्वेशन बनाना है, देन सॉल्व करके आप एपी वगैरह जो भी फाइंड करना होगा आप उसको फाइंड कर पाएंगे। फर्स्ट टर्म को ए ले लोगे और कॉमन डिफरेंस को डी लेकर के जो जो कह रहा है उसका यूज करके इक्वेशन बनाइए, उसको सॉल्व करिए। देन नहीं आएगा तो मेरे साथ आप डिस्कस कर लीजिएगा। अभी मैं आपको बताने वाला हूँ क्वेश्चन नंबर 18, जबरदस्त क्वेश्चन है।
18, 19, 20, 21, 22 सारे क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे, ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये सभी के सभी क्वेश्चन बच्चों बहुत ही अच्छे हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 18 क्या है, कह रहा है किसी समांतर श्रेणी का पीवा पद उस श्रेणी के q प्लस वन में पद के बराबर है, सिद्ध कीजिए कि p minus q equal to one होगा। पीवा पद q प्लस वन में पद के बराबर है, तो कुछ हमें प्रूफ करना है। डियर स्टूडेंट्स, हमने आपको स्टार्टिंग से बोला है कि समांतर श्रेणी के बारे में कुछ भी बताना होगा, सबसे पहले उस श्रेणी का प्रथम पद और सार्वांतर आपको पता होना चाहिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग क्या लेट करेंगे, यहां पर मानेंगे, माना, ध्यान समझना, कहते हैं कि माना श्रेणी का, जो श्रेणी हमें दी गई है, श्रेणी का प्रथम पद डियर स्टूडेंट्स आप मान लो, प्रथम पद क्या मान लो, ए मान लो, तथा साथ ही साथ सार्वांतर भी बच्चों आप लोगों को मानना पड़ेगा। चलो साथ ही साथ हम क्या करते हैं, सार्वांतर को भी मान लेते हैं डियर स्टूडेंट्स, और ये जो सार्वांतर है उसको हम लोग क्या कर लेते हैं, डी मान लेते हैं। अब सुनिए ध्यान से, प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार कह रहा है कि एक समांतर श्रेणी का जो पीवा पद है वो q प्लस वन पद के बराबर है, ऐसा इसमें बोला गया है। तो TP equal to T बच्चों q प्लस वन ऐसा यहां पर दिया गया है। अब पीवें पद के लिए फार्मूला लगाओगे a plus P minus one into D होगा इज इक्वल टू, इसके लिए लगाओगे तो a plus Q plus one minus one into D होगा। केवल हमने फार्मूला अप्लाई कर दिया है, कौन सा सर, हमने फार्मूला अप्लाई किया है T N is equal to A plus N minus one into D वाला फार्मूला केवल अप्लाई कर दिया मैंने, ठीक है। अब देखो बच्चों ए से ए कट गया, बचा कितना आपके पास, P minus one into D is equal to, यहां पर वन से वन कैंसिल हो गया, D into sorry Q into D बचा, डी से डी बच्चों क्या हो गया, कैंसिल हो गया, तो आपको मिला कितना, P minus one is equal to Q। अब आप थोड़ा देख लीजिए, आपको प्रूफ क्या करना है डियर स्टूडेंट्स, आपको प्रूफ करना है कि P minus Q is equal to one होगा। Q को इधर ट्रांसफर कर लीजिए तो आपको मिल जाएगा P minus Q is equal to one, hence proved. कितना आसान सा क्वेश्चन था और इसको जो लोग नहीं किए रहते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा टफ लगता है। सो डियर स्टूडेंट्स, क्वेश्चन बहुत ही इजी है, आप लोग वीडियो को पास करके इस क्वेश्चन को भी नोट करिए, देन हम आपके साथ डिस्कस करते हैं question number 19। Before that pause the video and note down. ये बच्चों हम लोग देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 19, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन ये भी है। कह रहा है किसी समांतर श्रेणी का यम प्लस यनवें पद और m माइनस एनवें पद का अंतर टू एन है। कोई समांतर श्रेणी है जिसके m प्लस एनवा पद और m माइनस एनवा पद का जो अंतर है वो कितना दिया है बच्चों, टू एन दिया है। साथ ही साथ m प्लस एनवें पद और m माइनस एनवें पद का योग कितना दिया है, टू एम दिया है। तो आपको कुछ सिद्ध करना है, जो भी सिद्ध करना है उसके लिए हमें इस समांतर श्रेणी का प्रथम पद और सार्वांतर पता होना चाहिए। बस एक ही लॉजिक जो मैंने आपको बताया है उसी को आप लोग बच्चों ध्यान रखिएगा। तो मान लीजिए क्या मानेंगे, माना श्रेणी का प्रथम पद, ध्यान देना, माना श्रेणी का प्रथम पद या एपी लिख लिया करिए, प्रथम पद डियर स्टूडेंट्स क्या ले लें हम, ए ले लें। साथ ही साथ बच्चों हम लोग सार्व अंतर जो है, जिसको हम लोग कॉमन डिफरेंस कहते हैं, उसको हम क्या ले लेते हैं, डी लेते हैं। अब देखिएगा प्रश्नानुसार यहाँ पर कहा क्या जा रहा है, कह रहा है बच्चों की m प्लस एनवें पद साथ ही साथ m माइनस एनवें पद का अंतर पहले दिया है टू एन है, माने इसमें से क्या सब्ट्रैक्ट करना है, m माइनस एन, तो डिफरेंस कितना दिया है आपको, टू एन दिया। ध्यान समझिएगा, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। कह रहा है कि m प्लस एनवें पद और m माइनस एनवें पद के बीच में टू एन का अंतर है, तो हमने ऐसा लिखा। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे कैसे, a plus m plus n minus one into d minus capital bracket लगा लीजिए यहाँ पर, यहाँ पर हो जाएगा a plus m minus n minus one into d is equal to two n. क्या कर रहे हैं हम, केवल और केवल फार्मूला लगा रहे हैं, ठीक है। चलिए सॉल्व करिए इसको बच्चों, क्या मिलेगा, a plus m plus n minus one d bracket open करोगे minus a minus m minus n minus one into d is equal to two n, ठीक है। देखिएगा ए से ए बच्चों क्या हो जाएगा, कैंसिल। अब इस पूरे में आपको डी कॉमन दिख रहा है ना, चलो डी कॉमन ले लो, डी कॉमन लोगे डियर स्टूडेंट्स, यहाँ बचेगा आपका m plus n minus one और यहाँ हो जाएगा माइनस एम, ये माइनस को क्या कर देगा प्लस एन, और फिर कितना हो जाएगा plus one is equal to two n. अब देखो यहाँ पर वन से वन हो रहा है कैंसिल, और डियर स्टूडेंट्स एम से एम भी क्या हो गया, कैंसिल हो गया। आपको कितना मिला डी इंटू, देखो ध्यान से यहाँ पर एन प्लस एन माने कितना n, two n is equal to two n, means आपका टू एन से टू एन कैंसिल हो गया डियर स्टूडेंट्स। डी की वैल्यू जो है आपको यहाँ से कितनी मिल गई, वन मिल गई, ठीक है। अब डी की वैल्यू तो आपको मिल गई, अब किसकी वैल्यू चाहिए आपको, ए की वैल्यू चाहिए। उसके लिए इसने दूसरी कंडीशन हमें दे रखी है, दोबारा इसने बोला है कि m प्लस एनवे और m माइनस एनवे पद का योग दिया है, माने T m plus n plus T m minus n is equal to dear students आपको यहाँ पर कितना दिया गया है, टू एम दिया गया है। अब इसका यूज करके हम लोग क्या करेंगे, पहले ए की वैल्यू को फाइंड करेंगे। चलो भाई क्या होगा, a plus m plus n minus one into d plus a plus m minus one m minus n minus one into d, capital bracket लगा लेते हैं, is equal to dear students आपको यहाँ पर टू एम दिया हुआ है, ठीक है। अब देखो क्या होगा, यहाँ पर सबसे पहला तो ए से ए ऐड हो जाएगा तो कितना आएगा टू ए प्लस इसमें और इसमें मैं डी कॉमन ले लूंगा तो बचेगा कितना m plus n minus n minus one plus m minus n minus one is equal to dear students कितना हो जाएगा टू एम हो जाएगा। देखिएगा यहाँ पर आपका क्या कैंसिल हो रहा है भाई, यहाँ पर डियर स्टूडेंट्स आप लोगों का यहाँ पे कैंसिल हो रहा है आपका एन से एन कैंसिल हो गया। जब एन से एन कैंसिल हो गया तो यहाँ बचा कितना, टू ए प्लस, अब डी की वैल्यू तो वन आप लोगों ने फाइंड किया, उसको उठा करके हम यहाँ पे रख देते हैं। तो m और m कितना हो जाएगा डियर स्टूडेंट्स, टू एम हो जाएगा और माइनस टू हो जाएगा, इज इक्वल टू आपको यहाँ से कितना मिल जाएगा, टू एम। समझ आ रही है बातें ना, सॉल्व करते चलिएगा। डियर स्टूडेंट्स यहाँ बचेगा two a plus two m minus two is equal to two m, है ना। अब देखिए ध्यान से, ये टू एम से टू एम हो गया कैंसिल, तो two a is equal to two हो गया डियर स्टूडेंट्स, और ए इज इक्वल टू आपको कितना मिल गया, वन मिल गया। तो इस तरीके से हम लोगों ने जो कंडीशन दी गई थी उस कंडीशन का यूज करते हुए डियर स्टूडेंट्स हम लोगों ने क्या किया, दो इक्वेशन बनाया और उन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद हमें ए और डी की वैल्यू मिल गई है। अब जब हमें ए और डी की वैल्यू मिल गई है तो हमें करना क्या है, हमें दिखाना है कि m प्लस एनवें पद और m माइनस एनवें पद का जो अनुपात होगा वो m प्लस एन अनुपात m माइनस एन होगा। तो आप लोग नोट कर लीजिएगा डियर स्टूडेंट्स, वीडियो पास करके नोट कर लीजिए। अभी हमें करना क्या है, हमें दिखाना है कि m प्लस एनवा पद और m माइनस, देखो प्रूफ क्या करना है एक बार दिखा देता हूं। डियर स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन में आपको प्रूफ करना है कि T M plus N upon T M minus N जो होगा वो m plus n upon m minus n होगा, ऐसा हमें प्रूफ करके दिखाना है। माने m प्लस एनवें पद और m माइनस एनवें पद का जो रेशियो होगा वो m plus n upon m minus n होगा। तो इसका फार्मूला हम लोग लगा सकते हैं, क्या होगा, लेफ्ट हैंड साइड लेके सॉल्व करते हैं, T m plus n upon T m minus one. इसका फार्मूला क्या होगा sir, a plus m plus n minus one into d upon इसका क्या होगा sir, a plus m minus n minus one into d. A की वैल्यू कितनी आई है, वन आई है, वन पुट कर दो, plus m plus n minus one, d की वैल्यू कितनी आई है, वन आई है, तो कुछ रखने की जरूरत तो है नहीं, मल्टीप्लाइड बाई वन मीन्स इतना ही बचेगा। अपान में ऐसे ही यहाँ पर ए की वैल्यू भी वन आई है तो रख देते हैं, यहाँ पर भी वन रख देते हैं, प्लस यहाँ बच्चों m minus n minus one बचेगा, ये वन इससे कैंसिल हो गया, ये वन इससे, फाइनली आपको मिल कितना गया, m plus n upon m minus n, जो कि राइट हैंड साइड के क्या हो गया इक्वल, ये हमारा प्रूफ हो गया। बात समझ में आ रही है डियर स्टूडेंट्स। इस क्वेश्चन में हमें करना क्या था, दो कंडीशन दी गई थी कि किसी ArithmeticProgression के किसी एपी के m प्लस एन और m माइनस एन वे टर्म का जो डिफरेंस है, जो अंतर है वो टू एन है। उसका यूज करते हुए जब मैंने इक्वेशन बनाया तो हमें वहां से एक वैल्यू फाइंड हो गई जो डी की थी। अगेन जो दूसरी कंडीशन हमें दी गई थी उस दूसरी कंडीशन का यूज करके जब हमने इक्वेशन बनाया तो वहां से हमें ए की वैल्यू बच्चों फाइंड हो गई। उस ए और डी की वैल्यू का यूज करते हुए उसने हमसे कहा था कि ये प्रूफ करके दिखाइए, तो इसको हम लोगों ने उठा करके प्रूफ कर दिया। बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपको जरूर से जरूर समझ में आ गया होगा। तो डियर स्टूडेंट्स वीडियो को पास करके इसको आप लोग नोट करिए। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
ऐसे धीरे धीरे करके सभी के सभी क्वेश्चन को आज जरूर से जरूर सॉल्व कर लेना है और कंप्लीट वीडियो आप लोग जब वॉच करेंगे ना डियर स्टूडेंट्स तभी आपको मज़ा आएगी और आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए या नहीं आए कमेंट सेक्शन में जाकर के बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। आइए बच्चों अब हम लोग सॉल्व करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है यदि समांतर श्रेणी का पीवां पद क्यू व क्यूवां पद पी हो तो सिद्ध कीजिए कि पी प्लस क्यूवां पद टी पी प्लस क्यू, देखो बच्चों क्या दिखा रहा है, टी पी प्लस क्यू बराबर जीरो होगा। ये हमें प्रूफ करना है, ये हमें सिद्ध करना है। और हमें ये दिया क्या है, पीवां पद क्यू है और क्यूवां पद पी है, ऐसा यह बोल रहा है। तो डियर स्टूडेंट सबसे पहले हमें क्या करना होगा, वही पुराना काम, क्या मानते हो जो, देखिएगा ध्यान से, कहेंगे माना एपी का, एपी का प्रथम पद, ध्यान देना डियर स्टूडेंट, प्रथम पद बराबर ए तथा सार्व अंतर भी मान लो, सार्व अंतर बराबर डियर स्टूडेंट्स आप क्या मान लोगे, डी मान लोगे। इतनी बात समझ में आ रही है। अब दो कंडीशन आप लोगों को दी गई हैं, दोनों कंडीशन का यूज करते हुए आप दो इक्वेशन बनाएंगे। यहां पे बोलेंगे बच्चों क्या, अकॉर्डिंग टू फर्स्ट कंडीशन, ध्यान देना अकॉर्डिंग टू फर्स्ट कंडीशन, या आप कह सकते हैं प्रथम शर्तानुसार। प्रथम शर्त बच्चों आपको यहां से ये बोला जा रहा है कि इसका जो है पीवा पद क्यू है, अर्थात टी पी इक्वल टू कितना है, क्यू है। अब टी पी का formula A plus P minus one into D equal to Q होगा, इसको हम लोग क्या मान लेंगे, इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लेंगे। फिर क्या दिया है, सेकेंड कंडीशन अगेन लिख सकते हैं, इसका क्यूवा पद जो है बच्चों वो पी है, ऐसा बोल रहा है। तो क्यूवा पी पद means A plus Q minus one into D equal to आपको पी दिया गया। ये मेरा इक्वेशन नंबर सेकेंड हो गया। हमारा काम क्या है सर, इन दोनों इक्वेशन को अब हमें सॉल्व करना है और ए और डी की वैल्यू को फाइंड करना है। जब दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके ए और डी की वैल्यू आप फाइंड कर लेंगे तो हम लोग आराम से पी प्लस क्यू पद निकाल पाएंगे। तो कैसे सॉल्व करेंगे, बहुत ही आसान सा तरीका बता रहे हैं। समीकरण एक से समीकरण दो को घटा दो, विलोपन विधि प्रयोग करेंगे। A plus P minus one into D is equal to Q, A plus Q minus one into D is equal to P. Subtract कर दो बच्चों, माइनस करोगे ये भाई साहब कैंसिल हो जाएंगे, इधर डी कॉमन हो जाएगा, बचेगा P minus one minus Q plus one हो जाएगा बच्चों, ठीक है। इधर आपको क्यू माइनस पी फाइनली मिल जाएगा। समझ आ रही है बातें। वन सेवन हो गया कैंसिल, यहाँ बचा d into P minus Q is equal to Q minus P. तो dear students d equal to हो जाएगा Q minus P upon P minus Q. इसको कैंसिल करोगे तो माइनस वन आएगा। सर क्यों माइनस वन आएगा, क्योंकि ऊपर Q minus P है और नीचे P minus Q है। इस तरीके से आप लोगों ने क्या किया, d की वैल्यू को डियर स्टूडेंट्स फाइंड कर लिया। अब इस d की वैल्यू को ला करके आप इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर देंगे तो आपको a की वैल्यू मिल जाएगी। तो यहाँ लिखते हैं हम लोग फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, समीकरण एक से आप लोग यहाँ पे लिखिएगा ए प्लस, ध्यान दो बच्चों, यहाँ हो जाएगा p minus one into D की वैल्यू सर कितनी है आपके पास, माइनस वन है, इज इक्वल टू क्यू दिया है। अब देखो ध्यान से, यहाँ पर माइनस मल्टीप्लाई होगा तो माइनस पी और plus one is equal to Q हो जाएगा, उधर भेज दीजिए, a equal to p plus q minus one. Dear students ये आपको यहाँ से ए की वैल्यू मिल जाएगी। समझ में आ रही है बातें? आप लोगों ने क्या किया, जो भी कंडीशन दी गई थी उस कंडीशन का यूज करते हुए आपने इस Arithmetic प्रोग्रेशन का फर्स्ट टर्म और साथ ही साथ क्या कॉमन डिफरेंस अर्थात प्रथम पद और सर्वांतर बच्चों आप लोगों ने क्या किया, ज्ञात कर लिया। अब हम लोग जो प्रूफ करना है वो प्रूफ करेंगे। वीडियो को पास करके आप क्वेश्चन को नोट कर लिया करिए, क्वेश्चन में सोल्यूशन को नोट कर लिया करिए। अब बच्चों हमें निकालना क्या है, p प्लस क्यूवा पद, तो फार्मूला क्या होगा, a plus p plus q minus one into D. Sir a की वैल्यू कितनी आई है आपके पास, p plus q minus one और plus p plus q minus one यहाँ पर रहेगा ही रहेगा, इंटू डी की वैल्यू सर कितनी है, माइनस वन है। अब ये माइनस यहाँ लगा दो, देखो क्या बचेगा, p plus q minus one ऐसे रहने दो, ये माइनस इस प्लस को माइनस कर देगा तो क्या बचेगा, p plus q minus one. ये पूरे भाई साहब आपस में कैंसिल हो गए और कितना आ गया डियर स्टूडेंट, जीरो आ गया। तो प्रूफ हो गया कि T P plus Q equal to क्या होगा, जीरो होगा, और यही आप लोगों को यहाँ पर प्रूफ करना था। समझ में आई बातें? तो चलिए फटाफट से इस क्वेश्चन को भी नोट कर लीजिए, देन हम लोग करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन को आप लोग खटाक से क्या करेंगे, वीडियो को पास करेंगे और क्वेश्चन को तुरंत से तुरंत आप लोग बच्चों क्या करेंगे, नोट कर लिया करिए, ठीक है। दो क्वेश्चन हमारे पास और बच रहे हैं स्टूडेंट्स। अब हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 तक हम लोगों ने सॉल्व कर लिया, अब हमें करना है 21 और 22। तो आइए देखते हैं डियर स्टूडेंट्स हमारा क्वेश्चन नंबर 21 क्या है। इसमें बोला जा रहा है कि हमारे पास एक श्रेणी है, थ्री एक्स है डियर स्टूडेंट्स, फाइव एक्स है और कितना है, सेवन एक्स है। करें का, कह रहे हैं कि का यनवा पद ज्ञात कीजिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, का यनवा पद ज्ञात। देखो इस क्वेश्चन में कुछ खास नहीं है, बट ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। आप बुक में देख पा रहे होंगे यूपीबीटी लिखा है, 2011 में पूछा गया था। कुछ तो खासियत है, इस x को और n को देख करके बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, बाकी इसमें कोई खास बात नहीं है। इसका आपको यनवा पद निकालना है। तो डियर स्टूडेंट्स ए की वैल्यू बता दो आप लोग, थ्री एक्स होगा। डी की वैल्यू कितनी आएगी, five x minus three x करोगे तो d equal to dear students आपको टू एक्स मिलेगा। तो हमें इस एपी का फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस आसानी से फाइंड हो गया, हो गया। अब हमें इसका nth term निकालना है, मींस टी एन निकालना है, तो T N equal to A plus N minus one into D, value खटाखट से पुट कर दो। ए की वैल्यू थ्री एक्स रखोगे एन तो एन ही रहेगा और डी की वैल्यू डियर स्टूडेंट्स आप टू एक्स रख दोगे। सॉल्व कराओ तो जल्दी जल्दी से आप लोग, T N equal to three x plus यहाँ आएगा टू एन एक्स माइनस में कितना टू एक्स, ध्यान समझिएगा। तो T N equal to students क्या करोगे, यहाँ थ्री एक्स में से टू एक्स माइनस कर दो, एक्स बचेगा, तो टू एन एक्स पहले लिख देते हैं और थ्री एक्स में से टू एक्स माइनस करके यहाँ पर एक्स लिख देते हैं, ठीक है ना। अब देखो क्या करो, T N is equal to यहाँ two n plus one into x बाहर हुआ ऐसे करके ऐसे लिख दो। देखो तो ये आपको क्या मिल गया, इसका एंथ टर्म मिल गया। कहाँ, टी एन इक्वल टू क्या मिला है, two n plus one into x. कहोगे सर प्रूफ कैसे होगा, अगर डियर स्टूडेंट्स ये इस एपी का एंथ टर्म है, अगर ये जो आप लोगों ने फाइंड किया है ये इस एपी का एंथ टर्म है, तो उसमें एन के प्लेस से वन पुट करने पर आपको इसका फर्स्ट टर्म मिल जाएगा, टू पुट करोगे तो इसका सेकेंड टर्म मिल जाएगा, थ्री पुट करोगे आपको थर्ड टर्म मिल जाएगा। तो चेक कर लो, वन पुट करोगे तो टू वन जा टू ना, टू और वन थ्री, देखो थ्री एक्स आएगा, दो रखोगे दो दूना चार एक पांच, देखो फाइव एक्स रहेगा, तीन रखोगे दो तीन छह एक सात, माने देखो सेवन एक्स आएगा। ठीक है बातें, जबरदस्त क्वेश्चन था। वीडियो को पास करके इस क्वेश्चन को भी डियर स्टूडेंट्स आप लोग नोट कर लीजिए। और अब हम लोग बात करेंगे इस एक्सरसाइज के लास्ट क्वेश्चन की, जो हमारा क्वेश्चन नंबर 22 होने वाला है, जिस क्वेश्चन में बच्चे सबसे ज़्यादा परेशान होते हैं। देखिएगा इसको हम लोग कैसे सॉल्व करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 22। डियर स्टूडेंट्स आप देखिएगा ध्यान से, कह रहा एक समांतर श्रेणी के पीवे, क्यूवे तथा आरवें पद क्रमशः एक्स वाई जेड है। पीवा पद एक्स है, क्यूवा पद वाई है और आरवां पद डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर जेड है। तो दर्शाना आपको क्या है, देखिए ध्यान से, पहले उसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। आपको दिखाना है कि Q minus R into X plus, ठीक है, R minus P into Y और plus P minus Q into Z is equal to क्या आना चाहिए, जीरो। ऐसा हमें प्रूफ करके दिखाना है। तो पीवा पद x है, क्यूवा पद y है और आरवां पद z है, ऐसा इसमें दिया हुआ है। तो सबसे पहला काम वही काम, पहला पद मानोगे आप लोग, क्या कहेंगे, माना माना एपी का प्रथम पद, ध्यान देना, एपी का प्रथम पद बच्चों क्या मान लो, ए मान लो। साथ ही साथ सार्व अंतर जो है उसको आप क्या मान लोगे, डी मान लोगे। अब सुनो ध्यान से, प्रश्नानुसार हमें दिया क्या क्या गया है वो समझो। कह रहा है कि पीवा पद सर कितना है, यक्स है, तो पीवा पद माने a plus P minus one into D equal to x, this is your equation number second. और क्या दिया है, तथा क्यूवा पद बच्चों कितना दिया है, वाई, तो क्यूवा पद माने a plus Q minus one into D बराबर वाई, ये हो गया समीकरण नंबर दो। फिर तथा लिख दो, आरवां पद सर कितना दिया है, आरवां पद आपको दिया है z, तो आरवां माने a plus R minus one into D equal to Z, this is your equation number third. समझ आया? अब हमारे पास थ्री इक्वेशन बने हुए हैं, इनका यूज करके आपको इसको प्रूफ करके दिखाना है। मैं आपको बता रहा हूं वही आप करोगे तो आपका प्रूफ हो जाएगा। देखो ध्यान से क्या करोगे, समीकरण एक में देखो यक्स है, यक्स है, यक्स के साथ कितना आ रहा है भैया, Q माइनस are ना, तो समीकरण एक को Q माइनस are से गुणा करेंगे, प्लस कर देंगे इसमें। समीकरण दो देखो कहाँ है, ये है, y के साथ कितना आ रहा है, r माइनस पी, तो इसको गुणा कर दीजिएगा, r माइनस पी से गुणा करेंगे, प्लस कर दीजिएगा। समीकरण तीन देखो भाई, इसमें क्या आ रहा है, z के साथ p माइनस क्यू आ रहा है, तो इसको बच्चों आप लोग p माइनस क्यू से गुणा करके जितना मैंने लिखा है उतना कर दीजिएगा, आपका रिजल्ट आ जाएगा। क्या करना होगा आपको, इसको आप गुणा करोगे q माइनस are से दोनों पक्षों के समीकरण एक के, दूसरे समीकरण को आप दोनों पक्षों में r माइनस पी से गुणा करोगे, तीसरे समीकरण के दोनों पक्षों में p माइनस क्यू से गुणा करोगे। जब जोड़ोगे तो इधर वाला आपका रिजल्ट आएगा, इधर वाले सब के सब कट जाएंगे, सब के सब कट जाएंगे। कंप्लीट हो रहा है ये लेक्चर, कंप्लीट होने के तुरंत बाद आपको ये प्रोसेस करनी है और करके कमेंट सेक्शन में आकर के आपको मुझे बताना है कि आपका जीरो आया या नहीं आया। नहीं आया होगा तो हम किस लिए हैं भाई, हम आपको सॉल्व करके दिखाएंगे। थोड़ी सी प्रोसेस लंबी होगी, कैलकुलेशन ज़्यादा होगा, इसलिए हम ये चाह रहे हैं कि हमारे डियर स्टूडेंट्स को जरूर से ज़रूर करें और उससे आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा। क्या करना है, हमने यहाँ पे लिख दिया समीकरण एक को इससे गुणा करो, समीकरण दो को इससे गुणा करो, समीकरण तीन को इससे गुणा करो और उठा करके दोनों पक्षों को क्या करो, जोड़ दो। लेफ्ट हैंड वाली सारे के सारे कट जाएंगे, राइट हैंड वाला जो बचेगा वही आपका आंसर हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स, आशा करते हैं कि आज के लेक्चर के साथ आपकी जो फर्स्ट एक्सरसाइज कंप्लीट हुई है वो आपको 100% समझ में आ गई होगी। अगर कोई भी बच्चे हमारे ऐसे हैं जो नए हैं, बाकी सारे लेक्चर्स को नहीं देखे हैं, तो चैनल पे प्लेलिस्ट बनी हुई है, ठीक है, UP polytechnic first semester applied maths के नाम से, इसको आप जरूर जरूर देख लीजिएगा। आपको वीडियो कैसा लगा, आपको क्लास कैसे लगी, कमेंट सेक्शन में जाकर के बिल्कुल जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो ठीक है बच्चों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए शानदार रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते जरूर रहिए। और छोटी दीपावली की आप लोगों को शुभकामनाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। All the best.